राम राम प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत अपने Formnotice यूट्यूब चैनल के ऊपर। इस वीडियो के अंदर बात करेंगे भाई हरियाणा पुलिस को लेकर। भाई इसके अंदर जिन्होंने प्लस टू पास कर रखी है भाई उनके लिए ये भर्तियां हैं। क्या जिसने cet एग्ज़ाम नहीं दिया क्या वो भी फार्म भर सकेंगे, या जिसका cet टायर फर्स्ट एग्ज़ाम था जो 2000 जो अभी आप लोगों का एग्ज़ाम हुआ था उसके अंदर जिनका cet एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं है क्या वो भी इस भर्ती के लिए योग्य हैं या नहीं है? क्या नए नियम हैं जो हरियाणा पुलिस के द्वारा बनाए गए हैं वो HSSC के पास पहुंचे हैं या नहीं पहुंचे हैं अभी तक? कब तक आप लोगों की जो 2023 के अंदर भर्ती आने वाली है वो कब तक आ सकती है और क्या कुछ प्रोसीजर होगा नया, इस वीडियो के अंदर इन चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से बात करेंगे दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि हरियाणा पुलिस का बहुत सारे बच्चों का जो ड्रीम है वो कब पूरा होगा और कब आप लोगों के लिए नई भर्ती आने वाली है, तो इस वीडियो के अंदर एक ए टू जेड पॉइंट के लिए बात करेंगे दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अपने चैनल को सबसे पहले सब सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर आज के जो न्यूज़पेपर के अंदर आई हुई है भाई 6000 पदों के भर्ती के नियम हैं जो अभी तक भी HSSC को नहीं पहुंचाए गए हैं दोस्तों। सबसे पहली बात यह है क्योंकि आप लोगों की भर्ती अभी डिले होगी भाई, क्योंकि अभी तक जो नए नियम बनाए गए हैं 6000 पुलिस कांस्टेबल पदों के लिए वो अभी तक HSSC बोर्ड को नहीं पहुँचे हैं। हरियाणा सरकार का काम जितनी तेज़ी से चल रहा है भाई, इसका नमूना हरियाणा पुलिस में पुरुष सिपाही के 5000 और महिला सिपाही के 1000 पदों पर होने वाली भर्ती प्रक्रिया है। हरियाणा सरकार को पुलिस भर्ती नियमों में संशोधन करना, यह संशोधन मामूली सा है मगर कई महीनों से यह संशोधन नहीं हो रहा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग इन संशोधित नियमों का इंतजार कर रहा है ताकि पदों को विज्ञापन जारी करे। भर्ती पुलिस भर्ती के इच्छुक युवा इंतजार करें, मगर तेजी से भर्ती प्रक्रिया करने का दावा करने वाली सरकार नियमों का में ही संशोधन नहीं कर पा रही है भाई। यानी कि बहुत सारे बच्चे भाई जो हरियाणा पुलिस के लिए जिनका ड्रीम है, जिनका सपना है कि हरियाणा पुलिस के अंदर लगना है और हरियाणा प्रदेश की जो सेवा करनी है, उसके लिए 6000 पदों के ऊपर अभी तक सरकार ने एक मामूली सा संशोधन करना है वो भी नहीं हुआ भाई, क्योंकि यहाँ पर भर्ती बहुत देर हो चुकी है। 2000 जो 2020 के अंदर जो भर्ती निकाली गई थी भाई अभी तक तो वो भी पूरी नहीं हुई है दोस्तों, उसका भी कोर्ट केस चला हुआ है। लेकिन जो 2023 के अंदर आप लोगों की वैकेंसी आने वाली थी 6000 पदों के ऊपर, अभी तक उनका जो संशोधित नियम है भाई, क्या संशोधन होना था। पहले हरियाणा के अंदर एग्जाम होता था, अभी एक दो वैकेंसियों से देख रहे थे कि पहले एग्जाम लिया जाता था, उसके बाद P S T P M T होता था, उसके बाद डी वी होता था। लेकिन अब की बार भाई क्या नियम नियम लागू होने वाला है, पहला यही है कि पहले पीएमटी होगा भाई, पीएमटी और पीएसटी ये आप लोगों के लिए अब की बार पहले होने वाला है और इसके अंदर ही बदलाव करना है दोस्तों। अभी तक हरियाणा सरकार से ये बदलाव नहीं हुआ है, देरी के कारण भाई अभी तक लगभग भाई 50 से साठ हज़ार युवा इस भर्ती की बाट में हैं, तो उनको बहुत बड़ा झटका लगा है एक बार फिर से। पहले उम्मीद जताई गई थी कि अप्रैल मई के महीने में फार्म स्टार्ट हो जाएंगे, फिर उम्मीद जताई गई कि जून महीने में, लेकिन अब दोस्तों हो सकता है कि सितंबर तो अगस्त और सितंबर महीने के अंदर आप लोगों के नए फार्म हैं उनको निकालने का काम किया जा सकता है। और इसके अलावा भाई जिन्होंने cet एग्ज़ाम दिया था लेकिन वहाँ पर क्वालिफाई नहीं है, तो ऐसे बच्चे इस भर्ती के लिए योग्य नहीं होंगे, चाहे वो प्लस टू पास हो चाहे वो बीए पास हो, लेकिन उनके लिए भर्ती योग्य नहीं है, क्योंकि जिनका cet फर्स्ट टायर आप लोगों का पास है, सिर्फ और सिर्फ वही दोस्त यहाँ पर फिजिकल के लिए और पीएसटी पीएमटी के लिए योग्य होंगे, वही बच्चे यहाँ पर नया फार्म भर सकते हैं। नया फार्म भरने की आप लोगों से कोई फीस नहीं ली जाएगी। वहीं पर आप लोगों की जर्नल की बात करें तो 18 से लेकर 27 साल तक की एज मांगी गई है। और इसके अलावा ईडब्ल्यूएस के लिए 30 साल और एससी एसटी के लिए भी, एससी और बीसी के लिए भी आप लोगों की 30 साल होना ज़रूरी है भाई, ज़्यादा से ज़्यादा। तो आप लोगों के लिए अभी तक नया नियम नहीं बनाया गया है जिसके अंदर पीएसटी और पीएमटी पहले होने वाला दोस्तों। तो जैसे ही कोई नया नियम आता है आप लोगों को अपने टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब चैनल पर सबसे पहले बता दिया जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा दोस्तों, उसको जरूर ज्वाइन करना। Thank you.